दोस्तो उट जिसे हम रेगिस्टान का जहाज भी कहते हैं रेतीले एरिये के अलावा समुदर में भी अपना लोहा मनवा रहे हैं जी हाँ हम बात कर रहे हैं खाराई उटों की जो अपने भोजन की तलास में समुदरी सफर ते करते हैं दरसल खाराई उट गुजरात के कच्छ छेतर में पाए जाते हैं जो समुद्र के गहरे और खारे पानी में आसानी से तैर पाते हैं एक तरह से कहे तो ये परकरती के करिस्मे की तरह है क्योंकि भारत में इसके अलावा उट कहीं भी तैरते नहीं देखे जाते कच्छ के उटों के खारे पानी में तैरने की खास्यत की वज़े से ही इन्हें खाराई नाम दिया गया है खाराई उटों की कुल संक्चा करीब 2000 के पास है और ये उट अपने भोजन की तलास में समुद्री यातराई तै करके टापू पर मिलने वाले मैंगरोव पेडों के पत्तों को खाते हैं जो इनका पसंदीदा भोजन है और खाराई उट इन्ही मैंगरोव पेडों के लालच में समुद्री सफर तै करते हैं